हर बार इंसान ही गलत नहीं होते, कभी-कभी वक्त भी गलत हो सकता है आज का वीडियो इर्फान खान सर की याद में आज मैं आपको इर्फान खान की रियल लाइफ स्टूरी और भी बहुत सरी ऐसे बादे बताऊंगा जो बहुत ही कम लोग जानते हैं तो यह फिर शुरू करते हैं आज की कहानी जब इंसान अपने दायरे से बाहर जाकी कुछ नया करने की कोशिश करता है उस वक्त पे उसका सबसे बड़ा दुश्मन होता है वो खुद सबसे पहले वो ही अपने आपको रोपने की कोशिश करता है हजार सवाल करता है डाउट खड़े करता है ये कहना था इर्फान खान का जब उन्होंने भी तहे किया कि वो एक एक्टर बनेगे तब उनके दिमाग में भी बहुत सरे डाउट थे कि वो actor बन पाएंगे कि नहीं बन पाएंगे उन्हें acting आती है कि नहीं आती है लोग उन्हें पसंद करेंगे कि नहीं करेंगे अगर शुरू से शुरू करें तो इर्फान खान का जनम 7 जनवरी 97 को रजस्थान के टॉप में हुआ था उनके पिता का नाम जागिरदार खान, जिनका टायर का बिजनस था, पढ़ाय में तो इर्फान खान ठिक ठाक थे, लेकिन उन्हें बच्पन से ही क्रिकेट बहुत पसंद था, प्रोफेशनल क्रिकेट भी खेले हुए है, लेकिन पैसो की कमे के कारण वो इस फिल्में आगे न लाइफ में, ये कमाल की आर्ट है, मुझे भी ये आर्ट सिखनी है, लेकिन ये बात जब उन्हें परिवार को बताई तब गरवालों ने बहुत सवाल किये, वो लोग शौक हो गए थे, इर्फान जी ने बड़ी मुश्किल से गरवालों को मनाया इस फिल्ड के लिए, उन् उन्हें 237 रुपे की जरूरत पड़ी थी, उनके पास नहीं थे, तो इदर दर बहुत लोगों से मागे, एक दोस से भी मागे, लेकिन उसने भी बहना करके मना कर दिया, तब उनकी बहन ने अपनी जमा पूझे में से मदद की थी, तब जाके उनका एडमिशन हुआ था NSD म नहीं, लेकिन उनका जो थौट प्रोसेस था, एक्टिंग को रहे कि वो काफी अलग था, जो सिस्टम चली आ रही थी, उनसे कुछ अलग करना चाते थे, उसमें भी एक रिस्ता की लोग इस टाइप की एक्टिंग को एकसेप करेंगे की नहीं करेंगे, फिर भी उनोंने यह नहीं रास्ता चुना, एनस्टी के बाद इर्फान खान आ गए, सपनों के शहर मुंबई, अपने सपनों को पुरा करने के लिए, और इना निफेस, और बीना बैक अप के इर्फान खान के लिए, सही मायनों में स्ट्रगल अब शुरू हुआ था मुंबई आने के बाद, ल तो इर्फान कान ने सीरियल से अपने करियर के शुरूआत की, उसमें भी जो भी किर्दारों को मिलता वो कर लेते, चाहे वो छोटा होया बड़ा, चंद्रकान था, श्रीकान, सारा जहा हमारा चाना के और भी कई सारे शोज उन्हें ने किये, लेकिन एक वक्त पे वो बहु जाती शर्मी नहीं थे, जाधा बात नहीं करते थे, वो डिरेक्टर के पीछे आगे पीछे गुमना, उनको रोल के लिए मनाना, एक ही बंदे को बार-बार काम के लिए बोलना, ये सब उनको नहीं आता था, लेकिन एक्टिंग के साथ साथ ये सब आना बहुत जरूरी है को काम चीए, तो इरफान खान का भी अपना नेटवर्क नहीं बना पाए, ये भी एक रिजन था कि उनकी एंट्री फिल्मों में बहुत ही लेट हुई, लेकिन जैसे जैसे वो उनका स्ट्रगल पीरिड बढ़ता जा रहा था, वो डिप्रेस होने लगे थे, वो सोचते थे क क्या कमी है मेरे एक्टिंग में, लोग मुझे फिल्में क्यों नहीं दे रहे हैं, ऐसे आला तो मैं आज पास की लोगों ने अपनी फ्री की राय दे के उन्हें और गंफ्यूज और डिमोटिवेट कर दिया था, किसी ने कहा ये करो वो करो, किसी ने कहा तेरे पास अच्छे फोटोज नहीं है, अच्छे फोटोज के बिना तुझे कैसे फिल्मों में काम मिलेगा, तो इरफान खान ने अलग-अलग किरदार लेकिया, अलग-अलग लूट में फोटोज भी खिचवा दिया और फिर से धक्के खाना शुरू किया, लोगों से मिलना शुरू किया, अब उसी पर चलते रहते हैं, रोज अपना-अपना हुलिया नहीं बदलते हैं, तो इस तरीके से तुमको काम नहीं मिल सकता फिल्मों के अंदर, तुमारा तरीका गलत है, एक तरफ सीरियल से ओफर आ रहे थे, लेकिन इरफान कान अगर चाहते ना उस टाम पे तो सीरियल में आ आफी टाम के बाद एक फिल्म मिली उनको सलाम बॉंबे, बड़ी खुशी के साथ उस फिल्म को किया, लेकिन जब रिलीज हुई तब पता चला कि इरफान खान के बहुत सारे सिंस काट दिये गए हैं, तब इरफान खान समझ चुके थे कि अभी भी स्ट्रगल पूरा नहीं हुआ है, ऐसा काम करूँगा ना अगली बार से कि एक शौट नहीं काट पाएगा कोई, उसके बाद फिल्मों में छोटे बड़े किरिदार करते रहे, धीरे धीरे करके लोग उने जानने लगे, लोग बात करने लगे कि फिल्मों में एक नया लड़काया है जो आखों से ब जिसको कोई रिप्लेस नहीं कर सकता है, ना कोई कर पाएगा, इर्फान खान की एक्टिंग की बाते हॉलिवूड तक पहुँचने लगी थी, वहां से काम आने लगा था, अफ़र्स आने लगे थी, उनने शौट फिल्म करना शुरू कर दिया, बहुत सारे काम करते थे, उन उनने पूरी दुनिया को दिखाया कि वह किस लेवल के एक्टर है, उसके बाद बहुत सारे फिल्में की लेकिन जब पान सिंग तो मराई, तब उन्हें सही मायनों में सूपर स्थार का दरजा मिला, जो बहुत ही पहले डिज़र्व करते थे, उनने इस फिल्म के लिए इस बीमारी के बाद भी उन्होंने अंग्रेजी मीडियम जैसे फिल्म की इतना बहतरीन परफॉर्म किया, 29 अपरिल 2020 जिस इनको कहा जाता था कि दुनिया खतम होने वाली है, उस दिन धुनिया तो खतम नहीं हुई, लेकिन एक सितार दुनिया से जरूर चला गया हमेशा के 53 अर्स की एज में उनके डेथ हुई, हिंदी सिनेमा को वर्ल्ड लेवल पे पहचान दिलाने वाला स्टार चला गया, कोई भी उनकी जगा नहीं ले सकता है, सिनेमा को इर्फान खान के बिना अधुरा ही रहना पड़ेगा, वर्ड्स निये मैं क्या बोलू उनके लिए, ले पान सिंह तोमार हो, पान सिंह तोमार आपको पता है, रिलीज करने को उतयार नहीं था, को रिलीज अट्की होई थी उस फिल्म की, उसको रोका भी गया था उस फिल्म को, जब रिलीज होई थी, लोगों को पता भी नहीं था, प्रमोशन भी नहीं हो था, इस लंच बोक्स क पाइब करो जितनी फिल्म उन्होंने की है, कौन से बड़ी फिल्में की है, लेकिन वो कहते ना कि अगर हीरा जो होता है वो अपनी चमक दिखा देता है, चाहे वो कितनी भी भीड में हूँ, तो बहुती inspiring इनकी story है, बहुती inspiring परसालिटी थे, बहुती भूरा लगता है ने वीडियो के साथ, बाय तिक्क्र एन, सी यू सुन.